Hello, good morning all of you. सभी प्यारे साथियों को मेरा प्यार भरा नमस्कार। मैं Vivek Kumar UV competitions YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों, रोजाना की तरह मैं लेकर हाजिर हूं Daily Current Affairs GK। आज 12 मार्च 2020 के Current Affairs की हम बात करते हैं। साथियों, Daily Current Affairs आपकी सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह हमारा current affairs objective type with important notes है। साथियों, यह अवेसम कोर्स है, बहुत अच्छा कोर्स है। और यदि आपने Daily Current Affairs के लिए हमारा चैनल UV Competition Subscribe नहीं किया है तो UV Competition चैनल को Subscribe करें और साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारे द्वारा दिए गए अपडेट्स के नोटिफिकेशन मिलते रहे। इसके साथ ही साथ मेरे द्वारा राजस्थान जीके और मैकेनिकल इंजीनियरिंग पढ़ने के लिए अनअकैडमी ऐप पर मुझे फॉलो करें। अनअकैडमी ऐप पर फॉलो करने का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और इसके अलावा आप अनअकैडमी पर Vivek Kumar के नाम से सर्च कर और यह फोटो देखकर भी फॉलो कर सकते हैं। आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का Current Affairs GK क्वेश्चन संख्या फर्स्ट से हम बात करते हैं। NASA National Aeronautics and Space Administration ने कौन से रोवर का नाम परसर्वेरेंस रखने का ऐलान किया है? ऑप्शन ए तीसरा मार्स का, ऑप्शन बी चौथा मार्स का, ऑप्शन सी पांचवा मार्स का और ऑप्शन सी छठा मार्स का। दोस्तों, NASA National Aeronautics and Space Administration ने पांचवें मार्स का नाम परसर्वेरेंस रखने का ऐलान किया है। तो सही उत्तर है ऑप्शन सी पांचवा मार्स। जो पांचवा मार्स है उसे लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है। और इससे पहले यानी कि ये नाम रखने से पहले इस रोवर को इसके कोड नेम मार्स 2020 के नाम से जाना जाता था। और मार्स 2020 का जो नया नाम है परसर्वेरेंस, वह सातवीं कक्षा के छात्र अलेक्जेंडर माथो माथेर द्वारा सुझाया गया था और जिसकी जो घोषणा की थी वह घोषणा नासा के विज्ञान कार्यक्रम के निदेशक थॉमस जुर्बुचैन ने वर्जीनिया के बर्क में स्थित लेक ब्रॉड बेडरॉक सेकेंडरी स्कूल के कार्यक्रम में की है। परसर्वेरेंस की बात की जाए तो एक रोवर ने एक ऐसा व्हील डिजाइन किया है जो मार्टियन चट्टानों से नमूने एकत्र करने के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और वैज्ञानिकों लाल ग्रह को लाल ग्रह में मौजूद प्राचीन सूक्ष्म जीव जीवन के बारे में खोज करने में मदद करेगा।
Perseverance rover, Sojourner, Spirit, Opportunity और क्यूरियोसिटी के बाद पांचवा खोजकर्ता वाहन होगा। साथ ही 2019 में नासा ने एक कार्यक्रम शुरू किया था जिसके अंतर्गत लोगों को यानी कि स्टूडेंट्स को बोला गया था कि आप सुझाव दीजिए नए नाम रखने के लिए, और इन्हें विभिन्न वैज्ञानिकों के बहुत सारे वैज्ञानिकों ने उन नामों को सजेस्ट किया गया और उन नामों के बारे में चर्चा की गई और उसके बाद यह निर्णय लिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या टू, कब से केंद्रीय पर्यावरण मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने सैनिटरी नैपकिन के साथ बायोडिग्रेडेबल बैग यानी कि प्लास्टिक के बैग उपलब्ध कराने के लिए निर्देश दिए? ऑप्शन ए अप्रैल 2020, ऑप्शन बी सितंबर 2020 से, ऑप्शन सी जनवरी 2021 से, ऑप्शन डी अप्रैल 2021 से। तो इसकी जो घोषणा है वह प्रकाश जावड़ेकर जो कि केंद्रीय पर्यावरण केंद्रीय मंत्री हैं, पर्यावरण मंत्री, उन्होंने सैनिटरी नैपकिन के साथ बायोडिग्रेडेबल बैग उपलब्ध कराने की घोषणा की है, क्योंकि लोगों द्वारा जो सफाई कर्मी थे उन्होंने बताया कि सैनिटरी नैपकिन को जब उड़ाते हैं तो संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है, इसलिए उन्होंने निर्देश दिए हैं कि सैनिटरी नैपकिन के साथ साथ बायोडिग्रेडेबल बैग उपलब्ध कराया जाए जिनमें उन नैपकिन को उठाते समय डाला जाए। और इसकी घोषणा की है कि यह निर्देश जनवरी 2021 से लागू होंगे। तो option C is right answer, जनवरी 2021। इसके अलावा प्रकाश जावड़ेकर ने घोषणा की है कि अब 3000 से अधिक आबादी वाले गांवों में भी निगमों और नगर पालिकाओं के लिए स्वच्छता मानदंडों को लागू किया जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या थ्री, निम्नलिखित में से किस भारतीय सलामी बल्लेबाज ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने का ऐलान किया है? ऑप्शन ए वसीम जाफर ने, ऑप्शन बी महेंद्र सिंह धोनी ने, ऑप्शन सी विराट कोहली ने, ऑप्शन डी सुरेश रैना ने। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन ए वसीम जाफर ने, जो कि पूर्व भारतीय क्रिकेटर और सलामी बल्लेबाज है। उन्होंने संन्यास की यानी कि one day, test, T twenty सभी से रणजी सभी मैचों से संन्यास की घोषणा कर दी है। वसीम जाफर की बात की जाए तो उन्होंने टेस्ट और वनडे में अपना डेब्यू 2006 में दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ किया था और उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर 31 टेस्ट खेले और 260 प्रथम श्रेणी वनडे मैच खेले। 31 टेस्टों में उन्होंने चौंतीस दशमलव ग्यारह की औसत से एक हज़ार नौ सौ चौवालीस रन बनाए और 260 वनडे मैचों में पचास पॉइंट सड़सठ की औसत से कुल उन्नीस हज़ार चार सौ दस रन बनाए। उनके सर्वाधिक स्कोर की बात की जाए तो सर्वाधिक स्कोर 314 रन था और हाल ही में 150 रणजी मैच खेलने वाले भारतीय क्रिकेट इतिहास के वो पहले खिलाड़ी बन गए। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फोर, किस विश्वविद्यालय ने अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस के अवसर पर अपने सामुदायिक रेडियो स्टेशन रेडियो खांची 90.4 एफएम आप सबका रेडियो का शुभारंभ किया है? ऑप्शन ए कोटा विश्वविद्यालय, ऑप्शन बी रांची विश्वविद्यालय, ऑप्शन सी दिल्ली विश्वविद्यालय, ऑप्शन डी लखनऊ विश्वविद्यालय। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी रांची विश्वविद्यालय ने। रांची विश्वविद्यालय का क्षेत्र का जो एरिया है वो करीब पंद्रह एकड़ में फैला हुआ है और रांची विश्वविद्यालय का सामुदायिक रेडियो खांची पूर्वी क्षेत्र में पहले विश्वविद्यालय के सूचना और प्रसारण मंत्रालय को उपहार है, जिसे झारखंड सरकार के सूचना और जनसंपर्क विभाग ने प्रायोजित किया है। रेडियो खांची जो है उसने अपनी स्वयं की सिग्नेचर ट्यून भी तैयार की है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या फाइव, किस राज्य ने छत पर सोलर पैनल स्थापित करने के मामले में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? Option A Rajasthan, option B Bihar, option C Gujarat, option D Madhya Pradesh. तो पहले स्थान की बात की जाए तो गुजरात राज्य को पहला स्थान मिला है, option C is right answer. और गुजरात राज्य में 2 मार्च 2020 तक छतों पर लगभग 50,915 पैनल लगाए जा चुके हैं। इसी सूची में दूसरा नाम है महाराष्ट्र का, और महाराष्ट्र ने भी 2 मार्च 2020 तक राज्य में लगभग 5,513 रूफटॉप सौर पैनल लगाने के साथ राज्यों की सूची में दूसरा स्थान प्राप्त किया है। और गुजरात सरकार 2022 तक इस योजना के तहत लगभग 8 लाख घरेलू बिजली उपभोक्ताओं को कवर करने के लिए सूर्य गुजरात अभियान चला रही है। वर्तमान में पूरे देश में यानी कि पूरे भारत देश में अब तक 322 मेगावाट क्षमता वाले लगभग उनासी हज़ार नौ सौ पचास सिस्टम लगाए जा चुके हैं, यानी कि सोलर सिस्टम लगाए जा चुके हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या 6, किस राज्य ने स्वयं सहायता समूह एस एच जी के लिए के एक विशेष विभाग मिशन शक्ति स्थापित किया है? ऑप्शन ए असम ने, ऑप्शन बी मेघालय ने, ऑप्शन सी मणिपुर ने, ऑप्शन डी ओडिशा ने। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी ओडिशा ने स्वयं सहायता समूह के लिए एक विशेष विभाग मिशन शक्ति के नाम से स्थापित किया है। Right answer option D Odisha. और जो इसकी स्थापना, ये मिशन शक्ति जो विभाग है, इसकी स्थापना महिलाओं के विकास के लिए की गई है, जो ओडिशा की महिलाओं को समर्पित है। ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने ओडिशा की महिलाओं को मिशन शक्ति विभाग समर्पित किया है। मिशन शक्ति और ममता योजना से संयुक्त रूप से राज्य की करीब 70 लाख महिलाओं को लाभ मिलेगा, यानी कि ओडिशा राज्य की लगभग 70 लाख महिलाओं को ममता योजना और मिशन शक्ति से लाभ मिलेगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या सात, कौन महिला भारतीय तटरक्षक बल के उप महानिरीक्षक डीआईजी के पद पर पदोन्नत होने वाली पहली महिला बन गई है? Option A Nupur Kulshreshtha, option B Mamta Vajpayee, option C Aditi Rao, option D Krishna Sobti. तो इसका राइट आंसर है नुपुर कुलश्रेष्ठ। नुपुर कुलश्रेष्ठ ने 1999 में भारतीय तट रक्षक बल ज्वाइन की थी, इंडियन कोस्ट गार्ड ज्वाइन की थी। भारतीय तटरक्षक बल यानी कि इंडियन कोस्ट गार्ड के बारे में बात की जाए तो इसकी को 18 अगस्त 1978 को भारत के स्वतंत्र सशस्त्र बल के रूप में संविधान के तटरक्षक अधिनियम 1978 द्वारा स्थापित किया गया था। जो भारतीय तटरक्षक बल है वह समुद्र में साल भर विभिन्न मिशनों का संचालन करने वाला संगठन है। इसके अलावा यह रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है तथा तटरक्षक बल भारतीय नौसेना, मत्स्य पालन विभाग, राजस्व विभाग जो कि सीमा शुल्क और केंद्र और राज्य पुलिस बलों के साथ मिलकर काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, किस मुख्यमंत्री ने the adventures of the daredevil democrat नामक एक कॉमिक बुक का विमोचन किया है? ऑप्शन ए अशोक गहलोत ने, ऑप्शन बी नवीन पटनायक ने, ऑप्शन सी अरविंद केजरीवाल ने और ऑप्शन डी मनोहर लाल खट्टर ने। तो the adventures of the daredevil democrat नामक एक कॉमिक बुक है और उसका विमोचन ओडिशा के मुख्यमंत्री नवीन पटनायक ने किया है। तो राइट आंसर है ऑप्शन बी नवीन पटनायक। यह जो बुक है उसका, ये जो कॉमिक बुक है उसको ओडिशा के भुवनेश्वर में ओडिशा के पूर्व मुख्यमंत्री स्वर्गीय बीजू पटनायक की 104वीं जयंती के अवसर पर जारी की गई है। यह जो किताब है, कॉमिक बुक जो है, यह नवीन पटनायक के पिताजी मुख्यमंत्री बीजू पटनायक की जीवनी पर आधारित है और यह पुस्तक मातृभूमि की सेवा के लिए युवाओं को प्रेरित और प्रोत्साहित करने के उद्देश्य से जारी की गई है तथा इस कॉमिक बुक को कलिंग फाउंडेशन ट्रस्ट द्वारा तैयार और नई दिल्ली के क्रिएटिव वर्कशॉप द्वारा प्रकाशित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन संख्या आठ, सॉरी नौ, किस खिलाड़ी को बीबीसी ने Indian sports woman of the year award 2019 के खिताब से सम्मानित किया है? Option A Mansi Joshi, option B Mary Kom, option C Vinesh Phogat, option D PV Sindhu. और इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी पीवी सिंधु। और पीवी सिंधु को यह पुरस्कार नई दिल्ली में आयोजित बीबीसी पुरस्कार समारोह में प्रदान किया गया है। इसके अलावा बीबीसी ने पूर्व भारतीय स्प्रिंटर पीटी उषा को लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से भी सम्मानित किया है।
नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन आज के Current Affairs का, क्वेश्चन संख्या 10, किस स्थान पर जलियांवाला बाग पर एक प्रदर्शनी का आयोजन किया जाएगा? ऑप्शन ए अमृतसर में, ऑप्शन बी नई दिल्ली में, ऑप्शन सी जयपुर में, ऑप्शन डी कुरुक्षेत्र में। और इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली में। नई दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल हैं, जो कि आम आदमी पार्टी से है। और इसका आयोजन संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल द्वारा भारतीय राष्ट्रीय अभिलेखागार नेशनल आर्चिव ऑफ इंडिया के 130वें स्थापना दिवस के अवसर पर इसका उद्घाटन किया जाएगा। और एनएआई के 130वें स्थापना दिवस के अवसर पर आयोजित की जाने वाली जलियांवाला बाग प्रदर्शनी का उद्देश्य है जलियांवाला बाग नरसंहार के शताब्दी वर्ष 1915 से 1950 की अवधि को याद करने का है। यह जो है जलियांवाला बाग में जो अंग्रेजों द्वारा भीषण नरसंहार किया था उसको याद दिलाया जाएगा, उसके बारे में बताया जाएगा और उसके मुख्य पृष्ठ, मुख्य जो जी वहाँ की चीज़ें हैं उनको रखा जाएगा। तो ये था आज का हमारा Current Affairs GK, जो कि सभी एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट है। तो please like, comment, share and subscribe UV Competition channel. और साथ ही साथ हमें अनअकैडमी इंस्टाग्राम और फेसबुक पर भी फॉलो करना ना भूलें। साथियों, इस वीडियो का PDF आपको इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहाँ से आप इस वीडियो का PDF भी डाउनलोड कर सकते हैं। और सभी से निवेदन है कि यदि हमारा वीडियो अच्छा लगता है, आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है, तो प्लीज़ कमेंट ज़रूर करें और कमेंट के साथ साथ इस चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Subscribe करें UV Competitions YouTube channel. Thank you so much. धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।